हम कुछ करें एक अच्छे मनुस का निर्वान करें एक अच्छे समाच के निर्वान के लिए अच्छे मनुस का निर्वान करना अनिवार है परम आवशक है लोग मुझे से पूछते हैं मुनी जी आपके पास पहनने के लिए एक जोड़ा भी नहीं फिर आपने जिन्दगी में क्या जोड़ा है मैं कहता हूँ मेरे भाई मेने जिन्दगी बार छोड़ा ही छोड़ा है और जोड़ने की नाम पार मानव को मानव से जोड़ा है मेने जिन्दगी बार जोड़ा ही जोड़ा है मैंने जिनकी बार जोड़ा छोड़ा ही छोड़ा है और जोड़ने के नाम पार मानो को मानो से जोड़ा है आप सब लोगों से गुजारिश से अगर आप तरुन सेगर का कहा मने अपना तन बीबी बच्चों को दे देना चल जाएगा अपना जाएगा सगेश संबंदियों को दे देना चल जाएगा लेकिन अपना मन सिवा इस्वर के और किसी को मत देना जिन्दकी में कभी दुखाता है तो घबराने की जरूरत नहीं है परिशान होने की जरूरत नहीं है उसे भी सुईकार करो जो भी दे दे मालिक तु कर ले कबूल कभी कभी काटों में भी खिलते हैं फूल जो भी दे दे मालिक सुईकार करो जीवन में परिवर्तन लाना है जीने का ढंग बदलो परिवार नहीं बदलेगा आपको बदलना पड़ेगा सामने वाला नहीं बदलेगा आपको बदलना पड़ेगा हमारी दिन चरिये बदले हमारे जीवन में कोई बुरी यादत है वो बदले हमारे जीने का तरीका कुछ गड़बड है वो बदले सब कुछ बदल जाएगा इसलिए मियाम से ने भी दन करूँगा दर्म की शुरुवाट की बल मंदिर मजजित सिवाला इस वो चर्च से नहीं हुआ करती है अपने घर से होती है अपने घर से नहीं होती है अपने से होती है अपने आप से होती है इसलिए जीवन के लिए जीवन की सम्रती के लिए जीवन के कल्यान के लिए हम गुरुवों के पास जाते हैं मुनियों के चरण छूते हैं क्यों इसलिए मुनियों ने इन चरणों से पुरे देश की ही पुरे हिंदुस्तान की यात्रा की है उनियों ने इन चरणों से तमाम तिर्थों की बंदना की है और जब कोई श्रावाद उन चरणों को छूता है तो उसे तमाम तिर्थों की दर्शन का फल मिल जाया करता है इसलिए हम मुनियों के चरण को छुखे हैं चरणों की बंदना करते हैं जिवन के लिए जिवन की सम्रदी के लिए हमारी शंसक्रती न दिखाया चरणों में जुकना चरणों में आचरण होता है हम भी उसके अगधार बने इसलिए हम चरण बंदना करते हैं चरन चुना पड़ती है, पैर पढ़ना पड़ती है, तो कैसे पैर चूती है, कैसे पैर चूती है, पैर नहीं चूती, घुटनी चूती है, पैर चरन, आचरन के प्रतीक है, जब हम किसी के चरन चूते हैं, तो ये भावना कहते हैं, आपके चरन में जो आचरन हैं, हम भी उसक हगदार बने लेकिन जब बहु अपने इस बुड़ी सास के चरण छूते है बुड़ी सास के घुटने में क्या होता क्या होता सास के घुटने में क्या होता शिवाय दर्द के और क्या होता है लेकिन जब कोई बहु शास के घुटने छूती है तो मुझे लगता है बहु कह रह जीवन के लिए जीवन की समर्दी के लिए संतों की चरण बंदना की जाती है चरण बंदना इसलिए की जाती है हम दे उसा चरण के हगदार बने पर याद रखना संत की चरण में रुकना शरल है संत के चरण में जुकना सharल है पर गुरु के चरण में रुकना बहुत ही दुरलव भूवा करता है जुकना सरल है जुकना सरल है पर रुकना रुकना